नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है 10 AUGUST 2020 और 10 AUGUST 2020 से जितने भी CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर प्रतियोगिता में बिहार के किस युवा ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? ठीक है, तो प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर प्रतियोगिता में बिहार के अनुराग कुमार, ठीक है, बिहार के अनुराग कुमार ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। इमेज में देख सकते हैं यही है अनुराग कुमार जी। और बेगूसराय के अनुराग कुमार ने प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। और दोस्तों अनुराग को सबसे अच्छा और उपयोगी मोबाइल एप्लीकेशन बनाने के लिए देश में पहला स्थान मिला है। अनुराग ने कैप्शन प्लस नामक एक मोबाइल एप्लीकेशन बनाया है। इस एप्लीकेशन की खासियत यह है कि सोशल साइट्स या यूट्यूब पर कोई भी कौन से पोस्ट या वीडियो पर कौन सा कैप्शन या हैशटैग चाहिए, यह खुद ब खुद कैप्शन और हैशटैग लगा देता है। इसके लिए अनुराग को दोस्तों 20 लाख रुपए का पुरस्कार दिया गया है। पूरी दुनिया में कैप्शन प्लस के 22 लाख यूजर्स हैं और इससे पहले भी अनुराग भारत सरकार के गुड गवर्नेंस आइडिया प्रतियोगिता में अव्वल आ चुके हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, कोरोना से उच्च मृत्यु दर वाले देश के 13 जिलों में बिहार का कौन सा जिला शामिल है? तो कोरोना से उच्च मृत्यु दर वाले देश के 13 जिला में बिहार का पटना जिला शामिल है। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। देश के 13 जिलों में कोरोना से होने वाले मौत का दर राष्ट्रीय औसत से ज़्यादा है और इस जिला में इन जिलों में पटना भी शामिल है। केंद्र के द्वारा इन जिलों को सलाह दी गई है कि वे कम जांच व जांच के नतीजे में देरी जैसे समस्याओं को दूर करें। ठीक है, अब दोस्तों नाम आ गया पटना का, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा पटना जिला। ठीक है, अब पटना जिला देखिए और किस किस जिला से सट रहा है, तो देखिए भोजपुर है, सारण है, वैशाली है, उसके बाद समस्तीपुर हो गया, बेगूसराय हो गया, लखीसराय हो गया, नालंदा हो गया, जहानाबाद हो गया और अरवल हो गया। ठीक है, और दोस्तों पटना जिला के साथ साथ एक प्रमंडल भी है और पटना प्रमंडल के अंतर्गत छः जिला आता है, पटना, नालंदा, भोजपुर, बक्सर, रोहतास और कैमूर। पटना जिला का क्षेत्रफल जो है 3202 वर्ग किलोमीटर है। जनसंख्या यहाँ का हो गया अंठावन लाख अड़तीस हज़ार चार सौ पैंसठ व्यक्ति।
जनसंख्या घनत्व है अठारह सौ तेईस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर और साक्षरता दर है सत्तर दशमलव छः आठ प्रतिशत। लिंगानुपात हो गया यहाँ का आठ सौ संतानवे महिला प्रति एक हजार पुरुष। और यहाँ का प्रमुख नदी सोन, गंगा और पुनपुन है, ठीक है। पटना को पाटलिग्राम, पाटलिपुत्र, कुसुमपुर, पुष्पपुर और अजीमाबाद के नाम से भी जाना जाता है। 1912 में पटना उड़ीसा तथा बिहार का राजधानी बना। बिहार में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जिला पटना ही है, ठीक है। गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना में 26 दिसंबर सोलह सौ छियासठ ईस्वी को हुआ था। पटना के गोलघर का निर्माण जॉन गस्टिंग ने सत्रह सौ छियासी ईस्वी में करवाया। तीसरा बौद्ध संगति का आयोजन पाटलिपुत्र यानी पटना में दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में अशोक के शासनकाल में हुआ था। और बांकीपुर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन हुआ था, जो कि सत्ताईस व अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ बारह को हुआ था। और इस कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष थे आर एन मधोलकर। और दोस्तों पटना उच्च न्यायालय का स्थापना 1916 में हुआ है और पटना विश्वविद्यालय का स्थापना 1917 में हुआ है। अगला प्रश्न है, बिहार पृथ्वी दिवस के अवसर पर कौन सा अभियान शुरू किया गया है? तो बिहार पृथ्वी दिवस के अवसर पर पानी रे पानी नामक अभियान शुरू किया गया है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। इस अभियान के तहत राज्य में पर्यावरण की पाठशाला आयोजित की जाएगी। इस पाठशाला का उद्घाटन राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के महानिदेशक राजीव रंजन मिश्रा जी करेंगे। इस अभियान के प्रथम केंद्र के रूप में वैशाली जिला के बुद्धा वर्ल्ड स्कूल का चयन किया गया है और इस अभियान के तहत जल संरक्षण पर जोर दिया जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में शिवपूजन सहाय जी की जयंती कब मनाई गई है? तो 9 अगस्त के दिन मनाई गई है शिवपूजन सहाय जी की जयंती। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। इमेज में देख सकते हैं, यही है शिवपूजन सहाय जी। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने शिवपूजन सहाय की मूर्ति का अनावरण भी किया है। अब दोस्तों चलिए इनके बारे में कुछ जान लेते हैं। तो शिवपूजन सहाय जी का जन्म 9 अगस्त, ठीक है, अठारह सौ तिरानवे अठारह सौ तिरानवे में बक्सर के इटाढ़ी पर प्रखंड के अंतर्गत उनवांस गांव में एक मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ था। 1924 में लखनऊ में प्रेमचंद के साथ माधुरी का संपादन किए। इनके लिखे हुए प्रारंभिक लेख जो कि लक्ष्मी, मनोरंजन और पाटलिपुत्र आदि पत्रिकाओं में प्रकाशित होते थे। शिवपूजन सहाय ने 1934 ईस्वी में लहेरियासराय यानी दरभंगा जाकर मासिक पत्रिका बालक का संपादन किया, ठीक है। और स्वतंत्रता के बाद शिवपूजन सहाय बिहार बिहार राष्ट्रभाषा परिषद के संचालक तथा बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन की ओर से प्रकाशित साहित्य नामक शोध समीक्षा प्रधान त्रैमासिक पत्र के संपादक बने। और उनकी मृत्यु दोस्तों एक इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ को हुआ, ये पटना में हो गया, ठीक है।
अगला प्रश्न है, हाल ही में चुनाव आयोग के द्वारा दिव्यांगों के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? तो उस ऐप का नाम है पीडब्ल्यूडी, ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। पीडब्ल्यूडी मतलब पर्सन विथ डिसेबिलिटी। तो दिव्यांग मतदाताओं के लिए चुनाव आयोग ने पीडब्ल्यूडी यानी पर्सन विथ डिसेबिलिटी नामक ऐप लॉन्च किया है। इस ऐप के जरिए दिव्यांग लोग वोटर लिस्ट में अपना नाम पंजीयन करा सकते हैं, साथ ही अपना नाम एक स्थान से दूसरे स्थान हस्तांतरित भी कर सकते हैं। वोटर आईडी में नाम पता में सुधार करा सकते हैं। और एक खास बात यह है कि दिव्यांग लोग मतदान के दिन मतदान केंद्र पर जाने के लिए इस ऐप के जरिए व्हील चेयर के लिए अनुरोध भी कर सकते हैं। और इंटरफेस देखा जाए तो पीडब्ल्यूडी यानी person person with disability app का ये इस तरह का इंटरफेस आता है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, इंडियन आइडल सीजन 12 में बिहार के किस कलाकार का चयन हुआ है? तो इंडियन आइडल 12 में बिहार के दो कलाकार का कलाकार का चयन हुआ है, तो नाम है अपूर्वा प्रियदर्शी और सनोज सागर, ठीक है। तो सी ऑप्शन सही हो गया, उपयुक्त दोनों। और अपूर्वा प्रियदर्शी जो है दोस्तों ये सहरसा जिला की रहने वाली है और सनोज सागर जो है दोस्तों ये औरंगाबाद के रहने वाले हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में बापू कला दीर्घा का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो बापू कला दीर्घा का उद्घाटन किए हैं नीतीश कुमार जी, बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा सम्राट अशोक कन्वेंशन हॉल पटना में बापू कला दीर्घा का उद्घाटन किया गया है। इस कला दीर्घा में गोदावरी दत्ता, बउआ देवी तथा और श्याम शर्मा जैसे कलाकारों की कृतियां रखी गई हैं। और साथ ही बिहटा में, पटना के बिहटा में 250 करोड़ की लागत से बनने वाला डेवलपमेंट मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट का शिलान्यास भी नीतीश कुमार जी के द्वारा किया गया है। तो दोस्तों ये था आज का CURRENT AFFAIRS। चलते हैं कल के रिवीजन के तरफ। तो कल के रिवीजन का पहला प्रश्न, देश में पहली बार चलाया जाने वाला किसान ट्रेन महाराष्ट्र के देवलाली स्टेशन से बिहार के किस स्टेशन तक चलेगी? तो दानापुर स्टेशन तक। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और कल का दूसरा प्रश्न था, हाल ही में देश के 25 रेलवे स्टेशन का निजीकरण किया जाएगा, इसमें पूर्व मध्य रेलवे के कितने स्टेशन को शामिल किया गया है? तो 5 स्टेशन को, जिसमें बिहार का 4 स्टेशन है और एक मध्य प्रदेश का स्टेशन है। आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में राज्य में एचआईवी व एड्स से जुड़े समस्या के निदान के लिए लोकपाल गठित किया गया है, तो लोकपाल के लिए किस व्यक्ति का चयन किया गया है? और आज का दूसरा प्रश्न है, किस एक्ट के अंतर्गत सुनवाई के लिए राज्य के सभी जिले में विशेष न्यायालय का गठन किया जाएगा? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है।
तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। और दोस्तों, इस वीडियो का अगर आप ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं तो खबरी एप्लीकेशन पे HAMARA BIHAR चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और खबरी एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे प्रतिदिन शाम में इस वीडियो का ऑडियो अपलोड किया जाता है, जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। और खबरी एप्लीकेशन आप डायरेक्ट प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ऑडियो प्लेटफॉर्म है दोस्तों, वहाँ पे आपको ढेर सारा जीके जीएस CURRENT AFFAIRS का ऑडियो वर्जन मिल जाएगा, जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।